अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक है। तो आज मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। तो आज हो रही थी बारिश, बहुत ही प्यारी बारिश हो रही है और मुझे ना बारिश का मौसम बहुत ज़्यादा पसंद है। आप लोगों को आ, कैसा लगता है बारिश का मौसम मुझे बताना। तो हम पहले तो घर में थी, मैं घर पर थे नीचे हम लोग, फिर उसके बाद हम लोग छत पर आ गए ऊपर टेरेस पर, और इतना प्यारा आसमान हुआ था आप देख सकते हो। तो मैंने सोचा कि शूट कर लेती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है you know sunset और सनराइज़ देखना, स्पेशली यहाँ पर जैसे ओपन है ना एरिया हम लोग का, तो आप अगर टेरेस पे जाते हो तो बहुत ही अच्छा सनसेट का व्यू मिलता है। तो ज़्यादातर लोगों को सनराइज़ पसंद होता है, बट मुझे सनसेट देखना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए इतना प्यारा ग्रीनरी, बहुत प्यारी ग्रीनरी हमारे यहाँ पर। पुणे में अगर आप पुणे में तो ज़्यादातर बिल्डिंग्स वगैरह ही होते हैं, तो अगर आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पे जो टेरेस होती है, मतलब you know fourth fifth six floor पे ऐसे होता है, तो टेरेस का व्यू भी बहुत अच्छा मिलता है। तो यहाँ पर बस थोड़ा बहुत मैं शूट कर रही थी, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। और मुझे लगा कि बारिश होगी क्योंकि बहुत ही अच्छे सा मौसम बन गया था, बादल वगैरह आ गए थे, बट बहुत देर बाद बारिश हुई। तो ये देख सकते हो आप, आप देख सकते हो, देख कर समझ आ रहा होगा आपको कि आसमान जो है वो पूरा मतलब ऐसे डार्क क्लाउड्स आ गए थे। तो और मुझे ऐसे मौसम बहुत अच्छा लगता है। ये तो फिर भी असर का टाइम था, I think पाँच बज रहे होंगे इस वक्त हम लोग छत पर गए थे। तो ये आउटसाइड एरिया है पूरा, ऐसे आप देख सकते हो, ये आपको दिख रहा होगा। तो इतना अच्छा, और ऐसे you know बहुत ही ऐसे डार्क क्लाउड्स जब आ जाते, थोड़ा ऐसे अंधेरा, बहुत ही सुकून का मौसम लगता है मुझे बारिश। और बारिश में भीगना बहुत लोगों को पसंद होगा, मुझे तो बहुत पसंद है। काफ़ी लोगों को बारिश पसंद नहीं आती, उनको ऐसा होता है कि यार बाहर जाना होता है और बारिश आ गई, तो वो भी चीज़ होती है। तो सबके अपने तरीक़ा है, सबका अपनी पसंद है। तो यहाँ पर असर का टाइम हो रहा था, पाँच बज रहे थे, पाँच साढ़े पाँच हो रहे थे, देख सकते हो आप। और छत है, ये हमारी टेरेस है, और ये हो रहा है सनसेट। इतना अच्छा लग रहा था यहाँ पर, बहुत सुकून लगता है मुझे टेरेस पर जाकर आप फैमिली के साथ। और ये देखिए, ये पूरे यहाँ पर बर्ड्स वगैरह, बहुत ही सुकून की जगह है मेरी टेरेस। <laughs> तो यहाँ पर मैंने क्लियरली आप देख सकते हो सनसेट हो रहा है और व्यू कितना प्यारा है। बट बारिश फिर भी नहीं हुई, पता नहीं क्यों, मुझे तो लगा था कि ये डेफिनेटली बारिश होने वाली है, बट जब हम लोग नीचे चले गए उसके बाद बारिश होने लगी, बहुत टाइम बाद, I think आठ नौ बजे कुछ बारिश हुई। बट ये देखिए कितना प्यारा व्यू है। और मुझे कमेंट में बताना कि कितने लोगों को सनसेट पसंद है और कितने लोगों को सनराइज़, क्योंकि मुझे लगता है ज़्यादातर लोगों को सनराइज़ पसंद आता है, बट मुझे सनसेट बहुत पसंद है। बहुत कम लोग होते हैं जिनको सनसेट पसंद आता है। तो ये देखिए, और एकदम क्लियर और कितना प्यारा हो रहा है सूरज, आसमान, बहुत ही क्यूट। और मतलब ऐसा होता है ना कि आप वो एक सीनरी जो बन जाती है ना और जो आप आइज़ आपकी कैप्चर करते वो आपका कैमरा भी कैप्चर नहीं कर सकता। तो ये देखिए, फिर उसके बाद हम लोग नीचे आ गए थे। फिर नीचे आने के बाद आ, मैंने सोचा कि पिज़्ज़ा बना लेते हैं। तो बस यहाँ पर कुछ इंग्रेडिएंट्स मैंने निकाली झटपट सी बस थोड़ी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमने कैप्सिकम ले लिया था, प्याज को इस तरीके से आप कट कर लीजिए, कॉर्न और ये पनीर। फिर उसके बाद यहाँ पर ये है मिक्स्ड हर्ब्स, नॉर्मल हमने यहाँ पर चीज़ क्यूब लिया है, मोज़रेला चीज़ है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये अमूल का मोज़रेला चीज़ है, प्लस यहाँ पर हमने पिज़्ज़ा बेस लिया है। तो पिज़्ज़ा बेस को आपको बस हल्का सा एक तर you know बस सेक कर ले लेना है, हल्का सा एक तरफ से आप फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये हमने फ्राई कर लिया है एक तरफ से, और अब इसको मैं ना तो यहाँ पर आप देखिए जो टॉप साइड होती है ना, जिस पर आपको इंग्रेडिएंट्स मतलब you know रखने हैं सारे, तो वो साइड आपको ज़्यादा फ्राई नहीं, वो साइड आपको ज़्यादा फ्राई करनी है। और जो आपका बेस होगा, जो आपको बेक करने के लिए जो आप नीचे रखेंगे, उसको आपको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम इस पर ऐड करेंगे टमाटो केचप। तो एक्चुअली हम बाहर से ही ऑर्डर करने वाले थे, बट मैंने सोचा कि सारे इंग्रेडिएंट्स घर पर है तो फिर क्यों ना घर पर ही बनाया जाए। तो यहाँ पर देखिए ये आप इंग्रेडिएंट्स जो है, तो सॉस जो है वो मैंने लगा लिया नॉर्मल टमाटो सॉस, और ये लगाने के बाद आप इसे अच्छे से स्प्रेड कीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना टमाटो सॉस, अगर आपको पसंद है तो आप ऐड कर सकते हो ज़्यादा, बट मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करती हूँ because वो जो मेनली पिज़्ज़ा का टेस्ट है वो नहीं आता है फिर वो एकदम, और जो बेस है वो भी बहुत ज़्यादा सॉगी हो जाता है। अगर आप बाद में रखते हो तो फिर वो बहुत सॉगी हो जाता है। तो इसीलिए सॉस जो है वो बहुत ही मॉडरेट अमाउंट में या बहुत ही कम यूज़ करना है आपको। फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर प्याज जो है इसको इस तरीके से बहुत ही बारीक मतलब फ़ाइन और बारीक बारीक ऐसे मैंने कट कर लिया है। अगर आप चाहो तो आप स्लाइस वगैरह भी कर सकते हो, बट मुझे ऐसे फ़ाइन चॉप्ड पसंद है पिज़्ज़ा में, तो इसलिए मैं ऐसे कट करती हूँ। तो यहाँ पर हमने कैप्सिकम ऐड कर दिया। अपने हिसाब से आप जो भी आपको पसंद हो वो आप यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स ऐड कर सकते हो। अगर आपको सिर्फ पनीर पसंद हो तो आप सिर्फ पनीर ऐड कर सकते हो। अगर आपको सिर्फ कॉर्न अच्छा लगता है तो आप कॉर्न ऐड कर सकते हो। काफ़ी लोग इसमें बीटरूट भी ऐड कर देते हैं सो that वो एक हेल्दी वर्जन हो जाए। या फिर अगर चिकन है तो चिकन भी आप ऐड कर सकते हो, बस नॉर्मली आप उसको टॉस करके ले लो या फ्राई करके ले लो और फिर वो आप ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए सारे वेजीज़ हमने ऐड कर दिए। उसके बाद हम इस पर ऐड करेंगे पनीर। तो मैंने पनीर ऐड किया है, आप इसकी जगह पर सेम चिकन भी ऐड कर सकते हो, बट चिकन आप कच्चा नहीं ऐड कर सकते, उसको आपको फ्राई करके लेना होगा या फिर जो भी है मसालों में थोड़ा सा टॉस करके आप लेकर फिर ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए पनीर के भी मैंने इस तरीके से बहुत ही छोटे छोटे क्यूब कर लिए हैं सो that वो जल्दी से कुक हो जाए। और या तो फिर बहुत ज़्यादा प्याज भी जब हम ऐड करते हैं ना, टमाटो भी बहुत लोग ऐड करते हैं, मैंने देखा है, काफ़ी लोगों को कि वो टमाटो की स्लाइस भी ऐड करते हैं, बट मुझे नहीं पसंद आता। तो बट वही है कि वेजीज़ जो भी आपको पसंद हो आप अपने हिसाब से ऐड कीजिए। तो पनीर को भी मैंने इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस किए हैं, आप चाहो तो बड़े पीसेस कर कर भी ऐड कर सकते हो, जैसे आपको सही लगे। तो यहाँ पर देखिए ये हमने पनीर ऐड कर दिया सब तरफ। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ और इंग्रेडिएंट्स। तो बहुत ही इजी है और बहुत ही क्विक है। अगर आप चाहो तो आप पिज़्ज़ा का डो वो भी घर पर बना सकते हो, बट अब मैं जल्दी जल्दी में बना रही थी तो बस ऐसे ही मूड हो गया, तो फिर मैंने इसीलिए पिज़्ज़ा का बेस मंगवा लिया बेकरी में। कोई भी बेकरी में इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो ऊपर से अब हम ऐड कर रहे हैं सॉल्ट, और सॉल्ट के साथ हम ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स जो है अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो, छोटे बच्चों के लिए जिनका स्पाइस लेवल नहीं है, जो स्पाइसी नहीं खाते हैं, तो आप चिली फ्लेक्स स्किप कर सकते हो, ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप मतलब घर में बड़े जो भी है उन लोगों के लिए बना रहे हो तो चिली फ्लेक्स आप ऐड करिए। उसके बाद देखिए नॉर्मल जो हमारा अमूल का चीज़ क्यूब होता है, प्रोसेस्ड चीज़, वो आपको इस पर ऐड करना है। तो ये आप अच्छे से चारों तरफ प्रॉपरली सर्कल करके स्प्रेड करते हुए ऐड करिए। हम दोनों भी चीज़ ऐड करेंगे, प्रोसेस्ड चीज़ नॉर्मल वाला, और हम इसमें मोज़रेला भी ऐड करेंगे। इससे काफ़ी अच्छा टेक्सचर आता है और टेस्ट भी आता है। तो जो बाहर प्रॉपरली हमें पिज़्ज़ा मिलता है ना, दैट चीज़ पुल जिसके लिए हमें क्रेविंग्स होती है, तो वो अब हम घर पर भी प्रॉपरली बना सकते हैं। तो ये देखिए ये नॉर्मली प्रोसेस चीज़ हमने ऐड कर दिया। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मोज़रेला। तो ये चीज़ ब्लॉक जैसे आता है, ये वाला मैं यूज़ कर रही हूँ अमूल का, ये भी ईज़िली अवेलेबल हो जाता है। तो ये आप ऐड करिए अच्छे से, आप चारों तरफ इसे स्प्रेड कर लीजिए। तो ये अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा जैसे आपको सही लगे आप ऐड करिए। मैं तो ज़्यादा ऐड करती हूँ क्योंकि मुझे चीज़ बहुत पसंद है। और पिज़्ज़ा में I think चीज़ ज़्यादा ही अच्छा लगता है। अगर आप नॉर्मली अगर बहुत कम चीज़ ऐड करते हो तो वो फिर वो पिज़्ज़ा नहीं रह जाता, तो इसीलिए चीज़ हमने इसमें ऐड कर दिया। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये हमारा ये इंग्रेडिएंट्स जो है वही दिखा रही थी मैं, साथों साथ हमारा पिज़्ज़ा जो है वो भी रेडी है। तो ये आप देख सकते हो, ये दूसरा बना रही हूँ मैं। यहाँ पर दूसरी भी तैयारी तो ऐसे मैं बैक टू बैक बना रही थी, तो बस मैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी। तो ये वाला पिज़्ज़ा हमारा बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हो कितना प्रॉपरली मैंने चीज़ जो है वो फिल किया है। आ, हमारी स्टफिंग जो है, जो हमने वेजिटेबल्स इसमें ऐड किए हैं वो भी सही तरीके से फिल्ड है और बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। तो बस यही, अगर आप नॉर्मल बेस या डो से करोगे तो सेम प्रोसेस करना है, बस ये बेस की जगह पर डो होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने एक नॉन स्टिक पैन ले लिया है, इस पर मैं ऐड करूँगी ऑयल। तो बहुत ही थोड़ा सा ऑयल मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। पैन को आपको पहले प्री हीट करना है, आप दो से तीन मिनट इसे प्री हीट कर लीजिए। उसके बाद आप इसमें ऐड कीजिए ऑयल। तो नॉन स्टिक पैन है तो नॉन स्टिक पैन में ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है।
वन टीस्पून ऑयल बहुत ज़्यादा हो गया। तो ये देखिए वन टीस्पून ऑयल मैंने इसमें ऐड कर दिया। इसके बाद मैं इसमें ये पिज़्ज़ा रख दूँगी और इसको मैं कवर करके लो फ्लेम पर मैं अच्छे से इसको स्टीम होने दूँगी, पकने दूँगी। और ये देखिए आप देख सकते हो चीज़ प्रॉपरली मेल्ट हो गया है। तो इस तरीके से चीज़ प्रॉपरली मेल्ट हो जाना चाहिए। अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये देखने में, आप देख सकते हो। तो बस इसको आप अच्छे से कट कर लीजिए, इसकी पीसेस बना लीजिए। ये देखिए तो कितना आसान है और कितना इजी है, हम घर पर ही बना सकते हैं पिज़्ज़ा। अगर सारे इंग्रेडिएंट्स आपके पास है तो बेटर है कि क्यों बाहर से ऑर्डर करना। घर पर जब इतना अच्छा और हेल्दी वर्जन में हम बना सकते हैं तो हम घर पर ही क्यों ना बनाएँ। तो ये देखिए घर पर मैं आ, मैंने बनाया है। तो उसके बाद मैं इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर रही थी। तो यहाँ पर ये चीज़ स्प्रेड है, इसकी जगह पर आप मेयोनीज़ भी ले सकते हो। मैंने चीज़ स्प्रेड यूज़ किया है। तो ये चीज़ स्प्रेड हमने इसमें अच्छे से ऐसे गार्निश कर लिया। उसके बाद हम टमाटो सॉस ले लेंगे। तो टमाटो सॉस को हम इस पर गार्निश कर लेंगे। तो मुझे अगर कोई भी डिश मैं बनाती हूँ ना तो मुझे अच्छा लगता है कि मैं उसको थोड़ा सा गार्निशिंग करूँ, थोड़ा सा डेकोरेट करूँ, तो वो अच्छा लगता है। तो आप भी ट्राई करना, जब भी आप कोई भी नॉर्मल चीज़ बना रहे हो, रेसिपी बना रहे हो, कोई भी चीज़, तो उसको ट्राई करो कि आप किस तरीके से उसको गार्निश कर सकते हो। इससे जो है आपको गार्निशिंग की टेक्निक्स आती है, आपके ख़ुद के ओन आइडियाज़ आप निकाल सकते हो। तो इट्स क्रिएटिविटी जो आप उसमें लेकर आ सकते हो अपनी कुकिंग में। तो यहाँ पर देखिए ऊपर से हमने मिक्स्ड हर्ब्स या पिज़्ज़ा हर्ब्स जो होते हैं, पिज़्ज़ा सीजनिंग सॉरी, वो आप ऐड कर देते हो। और ये देखो प्रॉपर चीज़ पुल आया है, ये यहाँ पर आप देख सकते हो रेडी है। ये दूसरा वाला पिज़्ज़ा है, इसको भी मैं कट करके आपको बताती हूँ। इसका भी आप चीज़ देखिए बहुत ही ईजीली और बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाता है। अगर आप नॉर्मली नॉन स्टिक पैन पर सही तरीके से इसे बेक करोगे तो ये ईज़िली बेक हो जाता है। इसे भी मैं कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर आप देखिए मैं कैसे भी कट कर रही हूँ। और बस यही है कि ये देख सकते हो आप कितना सही तरीके से चीज़ पुल आया है। जो चीज़ पुल के लिए हम बाहर से पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हैं या फिर हम बाहर चले जाते हैं खाने के लिए, वो हम घर पर भी बना सकते हैं ईज़ी वे में। तो ये देखिए रेडी है और कितना टेस्टी और टेम्पटिंग लग रहा है। तो हमने भी बहुत इन्जॉय किया। बस ऐसे ही बारिश का मौसम हो गया था तो सोचा चलो संडे का दिन था। ये व्लॉग मेरा जो है वो कल का नहीं है, पहले का है, जो मैं शूट करके मैं, मुझे टाइम नहीं मिल रहा था एडिट करने का, तो मैंने अभी मुझे टाइम मिल गया तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो बस इस तरीके का कुछ छोटा मोटा व्लॉग है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बारिश का मौसम हो गया था तो सोचा चलो थोड़ा ऊपर जाकर आते, थोड़ा चेंज हो जाता है, तो इसलिए ऊपर चले गए। फिर उसके बाद घर पर आने के बाद फिर से क्रेविंग होने लगी कि कुछ बनाते हैं, शाम का मौसम था तो फिर मैंने सोचा कि डैडी भी घर पर थे तो इसीलिए फिर मैंने पिज़्ज़ा बना लिया और ये हम बस फैमिली के साथ सब इंजॉय कर रहे थे। तो मैंने सोचा अगर बना रही हूँ तो व्लॉग भी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, प्लस रेसिपी भी, तो आप लोग देख सकते हो। सेम इसी तरीके से मैंने बर्गर की रेसिपी भी शेयर की है और मैंने आई थिंक क्रिस्पी बर्गर या फिर कुरकुरे बर्गर, ये मैंने दो तीन टाइप की रेसिपीज़ मैंने शेयर की है जो मैंने शॉर्ट पर शेयर की है तो आप वो भी देख सकते हो। ईजी और क्विकली बहुत ही जल्दी आपको उसकी रेसिपी भी समझ जाएगी। तो वो भी आप ट्राई कर सकते हो। प्लस साथ ही साथ आप जो मेरी दूसरी रेसिपीज़ है जो मैंने शॉर्ट्स पे अवेल की है सो दैट वो इजी और क्विक हो आप लोगों को देखने के लिए तो वो भी आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो। और साथ ही साथ जो रेसिपीज़ मैं अभी आगे भी शेयर करने वाली हूँ तो उसके लिए मुझे सजेशंस भी दीजिएगा कि आपको कौन सी रेसिपी देखना आप लोग पसंद करेंगे। तो इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि मैं वो रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा छोटा मोटा व्लॉग और छोटी सी रेसिपी अच्छी लगी होगी। आ, मिलती हूँ इंशाल्लाह ऐसी और नई रेसिपीज़ और नए व्लॉग्स। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।